स्मार्टफोन को चार्ज करने के लिए आप खुद USB पोर्टबल चार्जर बना सकते हैं इसके लिए सबसे पहले बॉटल का एक धकन लेना है धकन में एक बड़ा छेद बनाए छेद इतना बड़ा हो कि फीमेल कनेक्टर इसमें फिट हो सके USB फीमेल कनेक्टर में फोर पिन्स होते हैं अब हमें दो छोटे कटे वायर चाहिए एक ब्लाक और एक रेड शोल्रूंग आइरन से रेड वायर को पिन वान और ब्लाक वायर को पिन फोर से कनेक्ट करें अब वोल्टेज रेगुलेटर आई सी ले इसके पिन को काट कर छोटा कर दे शोल्रिंग आइरन से कनेक्टर के एक वायर को रेगुलेटर आई सी के पहले पिन से जोड़ें और दूसरे वायर को दूसरे पिन से अब आपको फिर से USB फीमेल कनेक्टर की जरुरत पड़ेगी USB female connector में लगे black wire को regulator IC से जुड़े black wire से जोड़ दे USB female connector में लगे red wire को regulator IC के तीसरे pin से जोड़ दे अब आपको जरुरत पड़ेगी 407 ohms register की दोनों तरफ से इसके तार काट कर छोटा कर दे आप इसके एक तार को regulator IC के first pin से जोड़े इसके दूसरे तार को red LED के एक तार से जोड़ दे अब आपको एक और black wire की सरत पड़ेगी इस wire का एक छोड red LED से जोड़े और दूसरा IC के बीच वाले pin से connect करे अब इन सभी connections को glue से चिपका दे एक धकन में शोल्डरिंग iron से चोटा छेट करके red LED फिट कर दे अब दोनों धकनों को आपस में चिपका दे अब 9V की battery और USB ले USB को phone से और USB female nectar से connect कर दे 9V battery को धकन पचिपके connector से connect करे आपका phone चार्ज होने लगेगा